Welcome to WEP Academy. मैं हूं आपकी ट्यूटर मारिया। आज मैं आपको MS Excel 2021 में 10 इंपॉर्टेंट शॉर्ट कीज़ के बारे में पढ़ाऊंगी कि किस तरह हम 10 इंपॉर्टेंट शॉर्ट कीज़ को यूज़ करके अपने काम को आसानी से कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture. हमारी सबसे पहले नंबर वन शॉर्ट की जो है वो है टाइम इंसर्ट करने के बारे में कि किस तरह हम किसी भी सेल में रहते हुए करंट टाइम इंसर्ट कर सकते हैं keyboard के ज़रिए। सबसे पहले हमने क्या करना है, उस सेल पर क्लिक करना है जहां पर हम करंट टाइम इंसर्ट करना चाहते हैं। करने के बाद आपने कंट्रोल के साथ shift और कॉलन प्रेस करना है। जैसे ही आप कंट्रोल shift और कॉलन प्रेस करते हैं तो आपके पास करंट टाइम इंसर्ट हो जाता है। इसी तरह नेक्स्ट की हमारे पास है कि अगर आप किसी सेल में रहते हुए करंट डेट इंसर्ट करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, कंट्रोल के साथ आपने सेमी कॉलन प्रेस करना है। जैसे ही आप कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन प्रेस करते हैं तो आपके पास करंट डेट इंसर्ट हो जाती है। ये थी हमारी दूसरी की। इसी तरह हमारे पास तीसरी की हमारे पास ये है कि हम किसी भी सेल में रहते हुए अगर कोई डाटा टाइप करते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर WEP Academy टाइप करती हूँ, करने के बाद मैं यहाँ पर नेक्स्ट सेल में आ जाती हूँ। अब मैं चाहती हूँ कि मेरे पास जो ला WEP Academy जहाँ पर मैंने लिखा हुआ है ये सेल एक्टिव हो जाए। अगर यहाँ पर मैं कुछ और डाटा टाइप करती हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर कंप्यूटर टाइप करती हूँ तो फर्स्ट डाटा मेरा गायब हो जाता है। मैं चाहती हूँ कि मेरा वो डाटा गायब ना हो, जैसा कि यहाँ पर मैं कुछ टाइप कर देती हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर WEP Academy लिखा। लिखने के बाद मैं यहाँ पर चाहती हूँ कि मैं नेक्स्ट सेल में आ जाऊँ और उसके बाद जब फर्स्ट में जाऊँ तो वहाँ पर कुछ एडिटिंग कर सकूँ, कुछ डाटा और टाइप कर सकूँ। तो उसके लिए मैं कौन सी की प्रेस करती हूँ, यहाँ पर हम F2 प्रेस करेंगे। जैसे हम F2 प्रेस करते हैं तो हमारा वही सेल जो है वो एक्टिव हो जाता है। इस तरह इसमें हम और डाटा ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर वर्ड टाइप कर लेती हूँ और इसके बाद साथ ही रहते हुए फिर मैं F2 प्रेस करती हूँ और इसमें कुछ और डाटा ऐड करना चाहती हूँ, जैसे कि यहाँ पर मैं एक्सेल टाइप कर लेती हूँ। इस तरह से हम किसी भी सेल को एक्टिव करके उसमें एडिटिंग कर सकते हैं। चौथी शॉर्ट की हमारे पास यहाँ पर है कि हम न्यू लाइन इंसर्ट करना चाहते हैं। जैसे कि ऊपर मैंने लिखा WEP Academy वर्ड और एक्सेल टाइप किया। अब मैं चाहती हूँ उसी सेल में रहते हुए मेरे पास एक न्यू लाइन आ जाए कि मैं डाटा और ऐड कर सकूँ। तो हमने सेल को एक्टिव करने के लिए पहले शॉर्ट की पढ़ी है, जैसे कि F2, इस तरह से हमारा सेल एक्टिव हो जाता है। और न्यू लाइन इंसर्ट करने के लिए हमने alt और एंटर प्रेस करना है। जैसे ही हम alt और एंटर प्रेस करते हैं तो हमारे पास न्यू लाइन स्टार्ट हो जाती है। अब इसमें हम कुछ भी डाटा टाइप कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर टाइप करते हैं computer एकेडमी।
Academy. इस तरह से हम न्यू लाइंस इंसर्ट कर सकते हैं। इस तरह से हमारे पास न्यू लाइन इंसर्ट हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास शॉर्ट की है कि शॉर्ट की नंबर फाइव कि हम किसी भी रो में रहते हुए किसी भी रो को सिलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर ये वाली रो सिलेक्ट करना चाहते हैं keyboard के ज़रिए, तो हम shift के साथ जैसे ही स्पेस बार प्रेस करेंगे तो हमारे पास कंप्लीट रो सिलेक्ट हो जाती है। और इसी तरह अगर हम किसी कॉलम में रहते हुए किसी कॉलम को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो हम कंट्रोल के साथ यहाँ पर स्पेस प्रेस करते हैं। जैसे ही हम keyboard से कंट्रोल के साथ स्पेस बार प्रेस करते हैं हमारे पास कंप्लीट कॉलम सिलेक्ट हो जाता है। ये थी हमारे पास हमारी शॉर्ट की नंबर सिक्स। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्ट की हमारे पास ये है कि किस तरह हम किसी भी कॉलम को डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये WEP Academy वाला कॉलम पे क्लिक करती हूँ। क्लिक करने के लिए हमें पहले उस कॉलम को सिलेक्ट करना है। कॉलम को सिलेक्ट करने की शॉर्ट की मैं पहले आपको बता चुकी हूँ। कंट्रोल के साथ स्पेस बार प्रेस करते हैं तो ये कॉलम हमारे पास सिलेक्ट हो जाता है। अब इसी कॉलम को अगर मैं डिलीट करना चाहती हूँ तो मैं कंट्रोल के साथ माइनस का बटन प्रेस करती हूँ। जैसे ही मैंने keyboard से कंट्रोल का कंट्रोल के साथ माइनस का बटन प्रेस किया तो हमारे पास वो कॉलम डिलीट हो जाता है। इसी तरह अगर हम न्यू कॉलम इंसर्ट करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं एक से पहले एक कॉलम इंसर्ट करना चाहती हूँ, तो उसी तरह हमने वही शॉर्ट की के ज़रिए कॉलम को सिलेक्ट करना है। कंट्रोल के साथ हम स्पेस बार प्रेस करते हैं, हमारे पास ये कॉलम सिलेक्ट हो जाता है। अब मैं इससे पहले एक कॉलम इंसर्ट करना चाहती हूँ तो मैं keyboard से कंट्रोल के साथ प्लस का बटन प्रेस करूँगी। जैसे ही मैंने कंट्रोल के साथ प्लस का बटन प्रेस किया तो हमारे पास कॉलम इंसर्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास शॉर्ट की है कि किस तरह हम सर्च ऑप्शन ओपन कर सकते हैं। ये ऑप्शन आपको MS Excel 2021 में ही मिलेगा। आप alt के साथ जैसे ही क्यू प्रेस करते हैं तो देखें आपके पास ऊपर जहाँ टैब्स होती हैं वहाँ पर सर्च ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर आप जैसे ही कोई भी कमांड टाइप करते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर शेप की कमांड ऑन करनी है तो मैं यहाँ पर शेप्स टाइप करती हूँ तो हमारे पास यहाँ शेप्स की सारी कमांड्स ओपन हो जाती हैं। इस तरह हम यहाँ से कोई भी कमांड अप्लाई कर सकते हैं। ये थी मेरी की नंबर नाइन, जिसके ज़रिए आप अपनी कोई भी कमांड सर्च कर सकते हैं। सबसे आखिरी और लास्ट की की नंबर टेन, कि हमारे पास अक्सर यहाँ पर कहीं पे टैब पे डबल क्लिक होने के बाद हमारे पास कोई ये रिबन गायब हो जाता है। चाहते हैं कि वो अनहाइड हो जाए तो आपने क्या करना है, कंट्रोल के साथ यहाँ पर एफ वन प्रेस करना है। जैसे ही आप keyboard से कंट्रोल के साथ एफ वन प्रेस करते हैं तो आपके पास ये देखें रिबन शो हो जाता है। अगर आप इसे हाइड करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल के साथ एफ वन प्रेस करें तो ये हाइड भी हो जाता है। इसी तरह आप इसे अनहाइड भी कर सकते हैं। तो ये थी मेरी आज की टेन इंपॉर्टेंट शॉर्ट कीज़। अगर आप इससे कुछ न्यू सीख पाएँ या न्यू लर्न कर पाएँ तो मेरे इस lecture को LIKE एंड SHARE ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट lecture में, तब तक के लिए गुड बाय।